दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा हिबिस्कस यानी कि गुड़हल जासुन फ्लावर plant की केयर आप लोग जून मंथ में कैसे करेंगे, फर्टिलाइजर क्या देंगे। अभी भी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई है, कहीं कहीं मानसून आ चुके हैं, कहीं कहीं बारिश हो रहा है, कहीं कहीं टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई है। मेरे एरिया में अभी भी हीट वेव है और टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई है, 43 डिग्री टेम्परेचर है। अभी भी टेम्परेचर कम नहीं हुआ है, ड्राई एयर है, एयर में कोई भी ह्यूमिडिटी नहीं है, जीरो ह्यूमिडिटी है, ऐसे एयर चलते हैं। ये कंडीशन में मेरे hibiscus flower plant इतने अच्छा कैसे हुआ है, कैसे मैंने इसको मेंटेन किया है, सब कुछ आप लोगों को शेयर करेंगे। काइंडली आप लोग आखिरी तक वीडियो देखिएगा। जो दोस्त न्यू देख रहा है काइंडली आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल बटन को ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और उस वीडियो को देखकर आप इसका फ़ायदा ले सकते हो। ये एक देशी hibiscus flower plant है, यानी कि येलो कलर की वैरायटी है। देखिए बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन फ्लावर की साइज थोड़ी सी छोटे है। इसका रीज़न है काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर है। हाई टेम्परेचर होने के बाद हम जब आर्टिफिशियली इसका टेम्परेचर कुछ कम करने की कोशिश करते हैं, फ्लावर तो खिलते हैं, फ्लावर plant की ग्रोथ अच्छा आता है, लेकिन फ्लावर की जो साइज़ है, साइज़ कुछ छोटे हो जाते हैं। इतने अच्छे साइज़ तब आएंगे जिस टाइम से मानसून आ जाएगा, उस टाइम से इसमें फ्लावर जो खिलेंगे काफ़ी बड़े साइज़ की फ्लावर खिलते हैं और बहुत ही शानदार शानदार फ्लावर खिलते हैं। इसके बाद भी फ्लावर plant की जो ग्रोथ है, देखिए 12 इंच की एक प्लास्टिक की पॉट है और इसमें फ्लावर plant की जो ग्रोथ है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए बहुत शानदार ग्रोथ है, नॉन स्टॉप फ्लावर खिलते हैं। ये देखिए एक दिन पहले फ्लावर खिले थे और धूप से जल चुके हैं। देखिए झरे नहीं है। अभी की फ्लावर क्या होता है, झरते नहीं है, जल जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं और plant में ही रह जाते हैं। देखिए एक दिन पहले ही खिला था ये सब फ्लावर और इसके बाद धीरे धीरे करके देखिए ऐसा होता रहता है, लेकिन झड़ता नहीं है। फ्लावर plant आप लोग देख पा रहे हेल्दी है, बिल्कुल हेल्दी है, बहुत अच्छा से देखिए कोई भी बीमारी नहीं है और ग्रोथ भी काफी अच्छा है। साथ में बर्ड्स देखिए नॉन स्टॉप बर्ड्स है, सभी जगह पर बर्ड्स है, सभी टिप्स में बर्ड्स है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा इमिडाक्लोप्रिड आपके पास कोई भी कंपनी की होंगे, इमिडा नाम से हो, Confidor नाम से हो, टाटा मीडा नाम से हो या कोई भी नाम से होंगे, इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल, इसको ध्यान रखिएगा, इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल लिखा हो उसमें। इसका डोज होगा वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करेंगे शाम के टाइम। शाम के टाइम स्प्रे करें, उससे एक घंटा पहले आप फ्लावर plant को नहलाइए बहुत अच्छा से, इसके बाद एक घंटा बाद आप स्प्रे करें, डेफिनेटली आपको अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। इसके ऊपर थ्रिप्स नहीं लगेंगे, कोई भी कीड़े का अटैक नहीं होगा। और ये जो छोटे छोटे बर्ड्स देखिए, छोटे छोटे बर्ड्स धीरे धीरे करके ऐसे बड़े होंगे और इसके बाद देखिए ओपन होने के लिए तैयार हो जाएंगे और इसके बाद ऐसा होगा और इसके बाद खिल जाएंगे। ऐसे करके आप लोगों को अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। कोई कोई दोस्त इमिडाक्लोप्रिड एक बार स्प्रे कर देते हैं, फिर नहीं करते, फिर बीमार पड़ जाते हैं। ऐसा नहीं चलेगा, एक कंटिन्यू आपको करना पड़ेगा हफ्ते में एक बार। Fungicide की अभी इतनी ज़्यादा टेम्परेचर में ज़रूरत नहीं है, फ्लक्चुएशन होगा क्लाइमेट में, काफ़ी कभी ऐसा होगा बारिश हो रहा है, कभी नहीं हो रहा है, क्लाउडी है, उस टाइम आप पंद्रह दिन अंतर से एक बार Ridomil gold दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। Hibiscus flower plant को भी मैंने देखा है एक चीज़ें कि इसको भी काफ़ी ज़्यादा एसिडिक सॉइल पसंद है, तो मैंने एसिडिक सॉइल बनाने के लिए भी कुछ मेंटेन किए हैं, जो हमने किए हैं वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इससे पहले मैंने एक ACIDIC WATER कैसे तैयार करें वो मैंने आप लोगों को वीडियो दिया था, उस वीडियो को देखिए, आई बटन में उसका लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया है, उस वीडियो को देखिए। इसके बाद आप ACIDIC WATER सॉइल में दीजिए, हफ्ते में एक बार कंटिन्यू करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेंगे और फ्लावर plant की लीफ इतनी शानदार होगा। अब मैं बात करूंगा इसमें केमिकल फर्टिलाइजर और ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर में क्या देंगे। कहीं कहीं अभी बारिश आ चुके हैं और अभी मानसून आने वाले हैं, तो मस्टर्ड केक liquid fertilizer अभी हम नहीं देंगे, लेकिन इसके बदले में हम liquid fertilizer में ऑर्गेनिक liquid fertilizer देंगे। तो क्या देंगे, चलिए मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है ऑर्गेनिक liquid fertilizer और ये ऑर्गेनिक liquid fertilizer के वीडियो आप लोगों को मैं दे चुके हैं, आप लोगों ने देखा भी है। देखिए इसका जो प्योरेस्ट फॉर्म है, कितनी अच्छी कलर है इसका। ये फर्टिलाइजर आप कैसे देंगे, मान लीजिए ये 12 इंच की पॉट है। सबसे पहले तो हमारे पॉट के सॉइल मॉइस्ट होना चाहिए और इसके बाद 300-400 एम एल करके हम दे सकते हैं। एक दिन पहले शाम के टाइम आप पॉट भर के पानी दीजिए। पानी देने के बाद अर्ली मॉर्निंग आपको 300 से लेके 400 एम एल ये फर्टिलाइजर देना है।
अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा, ये फर्टिलाइजर हमने कैसे तैयार किए हैं। एक काउ डंग केक से बना हुआ, उपले से बना हुआ ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइजर बरसात में भी देंगे तो आपकी पॉट में कभी भी फंगस की अटैक नहीं आएगा, आप ऑलवेज यूज कर सकते हैं। ये फर्टिलाइजर तैयार करने के लिए ऊपर एक आई बटन में लिंक प्रोवाइड कर दिए है, उस लिंक में क्लिक करेंगे एक वीडियो आएगा, उस वीडियो को देखिए, और नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पर भी मैंने लिंक दे दिए हैं, उस वीडियो को देखिए। पाँच से लेकर सात दिन में एक बार ही यूज करना है। अब मैं कुछ केमिकल फर्टिलाइजर देंगे ये फ्लावर plant को, और इसके बाद और बताएंगे इसके बाद और क्या करना चाहिए और हम क्या करते हैं। ये देखिए केमिकल फर्टिलाइजर, ये मेरा दो से ढाई ग्राम की स्पून है, ये मान लीजिए दो ग्राम की स्पून है, इसको भर के हमने ले लिए हैं। बारह इंच की पॉट होने के कारण मैं अभी हाई टेम्परेचर में भी दो ग्राम क्वांटिटी में केमिकल फर्टिलाइजर देते हैं। और केमिकल फर्टिलाइजर क्या है वो मैं आप लोगों को अभी बता दूंगा। दो ग्राम हमने फर्टिलाइजर दे दिए, दो से ढाई ग्राम। ये जो स्पून देख रहा है, अगर आपको परचेस करना है इसका लिंक भी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग वहां से परचेस कर सकते हो। ये जो केमिकल फर्टिलाइजर है आप लोग बहुत ही ज़्यादा परिचित है, एनपीके सत्रह जीरो नौ चौंतीस hibiscus mix fertilizer. ये फर्टिलाइजर Green Garden ने डेवलप किए हैं। Green Garden बहुत जल्द आप लोगों को फिर से फर्टिलाइजर देंगे और भी ज़्यादा लेटेस्ट फर्टिलाइजर की ट्रायल चल रहा है। जैसे ही ट्रायल कंप्लीट होगा, ट्रायल मीन्स मैं पहले यूज करता हूँ, उसका रिजल्ट देखता हूँ और इसके बाद मैं आप लोगों को शेयर करता हूँ। रोज फ्लावर plant की और hibiscus flower plant की लेटेस्ट फर्टिलाइजर देंगे, वो फर्टिलाइजर आप आपके गार्डन में सालों साल यूज कर पाएंगे। ऐसे टाइप की फर्टिलाइजर Green Garden बहुत जल्द लेकर आएगा। ये जो फर्टिलाइजर दी है, ये फर्टिलाइजर हफ्ते में एक बार देना है, हफ्ते में एक बार देंगे हम। देखिए आज दिए हैं, सात दिन बाद फिर से देंगे। और इसके बाद हम पानी डालेंगे, बहुत अच्छा से पानी डालेंगे, पूरे गमले भर के पानी डाल देंगे। और इसके बाद हम नहलाएंगे, फ्लावर plant को बहुत अच्छा से नहला देंगे। और दोपहर में एक बार फिर से पानी डालेंगे और नहलाएंगे। शाम के टाइम फिर से एक बार नहला देंगे। इतना मैं पानी देता हूँ, इतनी पानी देने से फ्लावर plant कुछ टेम्परेचर कम महसूस करते हैं और फ्लावर plant काफ़ी अच्छा ग्रोथ करते हैं और इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहता है। तीन से चार बार आप नहलाइए। किसी किसी दिन तो मैं रात को नौ बजे भी नहलाता हूँ। टेम्परेचर इतना ज़्यादा है, रात को नौ बजे भी एक बार ठंडे ठंडे पानी इसके ऊपर अगर नहला दिया जाए, इसके ऊपर शॉवरिंग कर दिया जाए तो फ्लावर plant, सभी फ्लावर plant काफ़ी अच्छा होता है।
ऐसे करके मैं केयर करता हूँ। साथ में ऑर्गेनिक liquid fertilizer हम हफ्ते में एक बार देते हैं। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट आप अगर नहीं देंगे तो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। आपके पास रेक्सोलिन सी एक्स के है, वन ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। अगर नहीं है, एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू है, दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। मोबोमिन है, मोबोमिन दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। तीन नाम लिए हैं मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट की, कोई भी एक लेकर आप यूज करें, आपको रिजल्ट मिलेंगे। सभी का डोज मैंने बता दिया। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर जरूर दीजिए। आपके पास Sagarika है, Sagarika यूज करो। अगर BiovitaX है, BiovitaX यूज करें। अगर नहीं है, सुपर सोनाटा है, सुपर सोनाटा यूज करें। मिराकुलन है, मिराकुलन यूज करें। Green Garden क्या यूज करते हैं, Green Garden यूज करते हैं। आज सुपर सोनाटा, एक हफ्ता बाद मिराकुलन। डोज होता है वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करते हैं। ज़बरदस्त रिजल्ट आप लोगों के सामने है, पूरा रिजल्ट आप लोग देख पा रहे हैं। अभी चलिए मैं पानी डालता हूँ। फर्टिलाइजर देने के बाद आपको पॉट भर के बहुत अच्छा से पानी डाल देना है, ध्यान रखिएगा। मैंने अभी सवा लीटर यानी कि एक लीटर दो सौ पचास एम एल पानी डाला है। अभी भी पूरा पॉट भरा नहीं है, मैं कुछ पानी और लेके आता हूँ और इसमें डाल दूंगा, और आप लोग भी डाल दीजिएगा। और इसके बाद फ्लावर plant को हम नहला देंगे। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.